पांच साल में पांच पीम आपको मंजूर है क्या यह बहुत डरावना खेल है यह देश को तबाह करने वाला खेल है यह सपना हसीन नहीं है यह आपके सपनों को चूर चूर करने वाला खेल है तो तो ऐसा अंधेले में हम तीर मार सकते हैं क्या तो इंडी गडबंदन वाले भ अबना राग हाला आप रहे हैं साथियों आज जब देश कि पचीस साल के लक्षों पर काम कर रहा है अगले पांच साल का रूण में बना रहा है और सरकार में आने के बाद पहले सो दिन के निर्णों पर काम हो रहा है तो इंडी गडबंदन वाले भी अपनी डफली अपना राग आलाप रहे हैं आपको ये सुनकर हसी भी आ जाएगी और डर भी लगेगा कुछ मिडियार रिपोर्ट में आया है कि इंडी गडबंदन वालों में चर्चा चल रही है क्योंकि मोधी बार बार पुझता है कि बताओ भै इतना बड़ा देश किसको सुपरत करें नाम तो बताना चेंज भै आप बिना नाम इतना बड़ा देश किसी को सुपरत कर सकते हो क्या यह लोग नाम बताने को तयार नहीं है यह लोग तो बता दिया अगभी मोधी है बताओ आपको देना है तो यह मोधी है दीजिए कहा नहीं कहा आपके सामने नाम है ना दूसरी तरम नाम ही नहीं है इतना बड़ा देश किसको देना इसका देश को पता होना चेक नहीं होना चाहिए जड़ा बोलो ना पता होना चाहिए नहीं होना चाहिए है आपको पता है वो किसको देना चाहते हैं पता है किसी को तो एसा अंध्यवे में हम तीर मार सकते हैं क्या यहां तो साफ साफ है दस साल का अनुबह हुए मोदी आपके सामने है और सब लोगों नहीं कहा है कि मोदी हमारा मुमेद्वार है कि यह लोग इसका जवाब गूंड रहे थे जवाब मिल नहीं रहा था लेकिन अभी कुछ इस मिडिया रिपोर्ट में आया है कि मोदी बार बार पूछ रहा है तो बोलते हैं उन्होंने फॉरमिला बनाई है उन्होंने फॉर्मिला बनाई है कि कौन प्रादामंद्र बनेगा कहा जा रहा है कि यह लोग वन यहर वन प είναι म फॉरistor बना यानि एक साल एक पीएम दूसरे साल दूसरा पीएम तीसरे साल तीसरा पीएम चौते साल चौता पीएम पांचवे साल पांचवा पीएम बताओ वे क्या होगा देश का क्या होगा क्या होगा मुझे बताईए देश बचेगा क्या आपका सपना बचेगा क्या आपके बच्चों का भविश बचेगा क्या इसका मतलब ये पी-एम की कुर्शी का भी ऑक्षन करने लग गए है बताईए जो बोली बलेगा एक साल बैठेगा और मजा क्या होगा फिर जेग उपर बैठेगा ना चार लोगों कूर्शी की ये तांग पकड़ करके बैठ जाएंगे और मोके की तलास में रहेगे कि इसका साल पूरा कब होता है उसको हिलाते रहेगे भाई यो भेनों यूँ तो जो सुनने के बात लगता है कि या तो साइद मुंगेरी लाल के सपने जज़ा होगा लेकिन साथियों मैं आपको जागरत करना चाहता हूँ मैं चेताना चाहता हूँ यह मुंगेरी लाल के हसीन सपने कहावत कहकरके सो जाने वाला मुद्दा नहीं है यह बहुत द्रावना खेल है यह देश को तबाह करने वाला खेल है ये सपना हसीन नहीं है ये आपके सपनों को चूर चूर करने वाला खेल है दोस्तों और इसले जाग जाएए चेत जाएए आपके वोट की ताकत समझेए मेरे प्यारे भाईयों भेनों देश को बचाने के लिए आप आगे आईए जो रिल्स में सोचल मीडिया पर लोग मजाग में कहते हैं उस पर इंडी गड़ बंदन बहुत गंबीरता से विचार कर रहा है आप मुझे बताइए आप इस एक साल एक पीम वाले फॉर्मुले से सहमत है क्या पांच साल में पांच पीम आपको मंजूर है क्या क्या देश को ऐसे फरिस्टिटी में छोड़ सकते हैं क्या तो दुनिया के लोग मजा गुडाएंगे कर नहीं उड़ाएंगे तो दुनिया में देश का जो आजनाम बना है ओर धड़ाक से नीचे आयेगा क्यों नहीं आ conductor क्या बेजा है अब गंगर यार बेजना है वो जाप आएगा क्या प्राजिस्थान की अनिक ख़बरों को देखने के लिए सस्क्राइब करें हमारा यूटूब चैनल वोन मिन्ट अच्छा सांसाट जी अभी आते हैं यहां पर अपनी छेतर में यार से सीधे निकल जाते हैं यूँ भाई भी निकरते हैं प्रदान मंत्री जी ने अभी 51 अभी एरपोर्टों की खुष्णा की कोटा का नाम नहीं है कोटा में थोड़ा सा परिवर्तन होगा एक इंड भी लगाई हो आपने ता वो पता दीजिए को टकरता दौनों की है लेकर ने कांगरेसी जीतेगी में चुना हो रहे है मोधी जी पता है एक बार अटल्वेयर वाज में छुड़ाये था यह कब का वाक्या है वाक्या है बलेव हम पिलें पीजेपी के अर्विल्डा को सपोर्ट करेंगे असा में आज हम आप पोचे हैं रिवर फ्रंट पर जहां पर कुछ ऐसे ही बुजूर को बैठे हैं टिकेट के अब घिसी पिटी खबरें नहीं देखिए बहतरीन प्रेजंटेशन हाई क्वालिटी इन्फॉर्मेटिव ग्राफिक्स अब घिसी पिटी खबरें नहीं देखिए बहतरीन प्रेजंटेशन हाई क्वालिटी इन्फॉर्मेटिव ग्राफिक्स अब घिसी पिटी खबरें नहीं देखिए बहतरीन प्रेजंटेशन हाई क्वालिटी इन्फॉर्मेटिव ग्राफिक्स